नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग इंपॉर्टेंट जीके के जो भी टॉपिक्स है वो हम लोग देख रहे थे rrb ntpc exam के लिए। और ये जो है आपका जो एग्जाम आपके चल रहे हैं तो उसको देखते हुए जो है जो भी हाईलाइटेड टॉपिक्स आपके हैं जिनसे कि क्वेश्चन आपके मोस्टली पूछे जा रहे हैं तो वो सीरीज हम लोग यहाँ पे चला रहे हैं। तो आज जो है हम लोग देखेंगे जितने भी computer के फुल फॉर्म्स हैं आपके computer से रिलेटेड जितने भी फुल फॉर्म्स होते हैं तो उनको हम देखेंगे, क्योंकि देखिए इनसे जो है क्वेश्चन आपके हर शिफ्ट में क्वेश्चन दो क्वेश्चन इससे पूछे ही जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो है आपको हम सारे इंपॉर्टेंट जितने भी फुल फॉर्म है जो कि रिलेटेड है computer से तो वो हम आपको पूरा करा देंगे। तो यदि आप लोग इसको पूरा कंप्लीट देखते हैं तो आपका जो है अगर क्वेश्चन आएगा तो इसी में से आपको देखने को मिलेंगे जो भी फुल फॉर्म आपके आएंगे, क्योंकि हमने जो है इसमें सारे पॉसिबिलिटी को कवर करने की कोशिश हमने किया हुआ है। और देखिए इसके पहले भी हमने जो है जो इंपॉर्टेंट थीम्स आपके करंट अफेयर से रिलेटेड उसका हमने ऑलरेडी बना दिया है वीडियो, तो आप लोग उसको देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आपके हैं जैसे static GK, current affair हो गया और general science हो गया, और इसके अलावा computer environment का, तो इनका हमने pdf ऑलरेडी बना दिया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा और वीडियो का भी लिंक आपको मिल जाएगा इन सभी का। तो आप लोग देखते रहिए, हम आपको जो है पूरा कंप्लीट आपको प्रोवाइड करेंगे general awareness का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट जो शॉर्ट फॉर्म्स है उसके क्या फुल फॉर्म क्या होते हैं तो वो हम लोग यहाँ पे एक एक करके देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट आपका दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे computer के अंदर में जितने भी हार्डवेयर पार्ट्स होते हैं तो उनसे रिलेटेड जो भी फुल फॉर्म आपके मतलब जो शॉर्ट फॉर्म है उसका फुल फॉर्म क्या होते हैं तो वो हम लोग यहाँ पे देखेंगे। अब जानते हैं कि ये सारे जितने भी हार्डवेयर आपके रहते हैं तो computer के computer से रिलेटेड आपके रहते हैं जो कि इनबिल्ट रहते हैं और कुछ एक्सटर्नली भी कनेक्ट किया जाता है इनको। तो यहाँ पे आपका दिया हुआ है शॉर्ट फॉर्म और उसके फुल फॉर्म है। तो पहला देखिए आपका यहाँ पे सीडी है। तो देखिए जो सीडी होता है तो इसका फुल फॉर्म होता है दैट इज कॉम्पैक्ट डिस्क। तो आपने पहले देखा होगा जो सीडी आपका आता था तो वो आपका है। तो इसके देखिए डिफरेंट वेराइटीज आते हैं, एक आपका रहता है सीडी रोम और एक आपका रहता है सी डी आर डब्ल्यू, यानी कि फुल फॉर्म से आप लोग समझ सकते हैं इसको। सी डी रोम जो आपका है तो ये होता है compact disc read only memory, यानी कि इसमें एक बार जो डेटा राइट हो जाता है तो उसको बस वो रीड करेगा, इसमें दोबारा आप राइट नहीं कर सकते हैं। और वहीं दूसरा आपका है सी डी आर डब्ल्यू, यानी कि कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल, यानी कि इसमें अगर एक बार डेटा जैसे स्टोर अगर किया जाता है तो उसको फिर से इरेज करके फिर से इसमें डेटा को हम फिर से उसमें हम पेस्ट कर सकते हैं, यानी कि उसमें फिर से जो है डेटा को इरेज करने के बाद दोबारा उसके अंदर में हम लोग यूज कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं उसमें। तो ये होता है आपका सी डी रीराइटेबल का। फिर अगला देखिए आपका जैसे सीपीयू है जो कि मोस्ट कॉमन है, तो ये होता है इसका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और ये आपका एक सीट में पूछा भी गया था। तो देखिए जो सीपीयू आपका है तो ये ब्रेन होता है जनरली computer का, जो कि एक सबसे मेन कंपोनेंट होता है computer का। फिर वहीं देखिए डीवीडी आपका है, तो इसका देखिए फुल फॉर्म होता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क है। अब इसका भी देखिए डिफरेंट वेरिएंट होते हैं, एक आपका रहता है डीवीडीआर और एक आपका रहता है डीवीडीआरडब्ल्यू।
लोग। तो इसमें जो है आप लोग FULL FORM से भी समझ सकते हैं और इसका पढ़ने के बाद भी आपको पता चल जाएगा। जैसे दिया आपका डी वी डी आर यानी कि डिजिटल वीडियो डिस्क री रिकॉर्डेबल। तो इसको देखिए जो FULL FORM आपका है, जैसे वीडियो डिजिटल वीडियो डिस्क है, री रिकॉर्डेबल आपका है, तो इसमें बस केवल एक बार रिकॉर्ड किया जा सकता है, उसके बाद फिर जो है आप लोग नहीं कर सकते। और वहीं जो आपका रीराइटेबल है तो FULL FORM यही रहेगा इसका, डिजिटल वीडियो डिस्क रीराइटेबल, यानी कि इस पर एक बार इरेज करने के बाद फिर से ऐड ऐड कर सकते हैं डेटा को हम लोग। तो देखिए जो डीवीडी आपका है तो ये आपका सीडी जैसा ही आपको दिखेगा, लेकिन जो कैपेसिटी आपका होता है डीवीडी का, तो ये सीडी कंपैरिजन में इसकी ज़्यादा होती है। और ये सारा चीज़ हमने एक मेमोरी जो आपको पढ़ाया था तो उसमें हमने आपको कंपैरिजन अच्छे से कराया हुआ है। फिर उसके बाद देखिए अगला आपका है डीडीआर है। तो देखिए जो डीडीआर आपका है तो इसका FULL FORM होता है डबल डेटा रेट, यानी कि जिस रेट से डेटा जैसे आपका कॉपी होता है या फिर चलता है तो उसका ये डबल रेट से एक आपका होता है, तो उससे टर्म आपका ये रिलेटेड है। फिर अगला देखिए आपका एफडीडी है और दूसरा आपका यहाँ पे एचडीडी है। तो देखिए जो एफडीडी आपका है तो इसका FULL FORM होता है फ्लॉपी डिस्क ड्राइव, जो कि ये पहले एक रेक्टेंगुलर या फिर स्क्वायर टाइप का पहले ये मेमोरी डिवाइस आपका आया करता था, जिसकी कैपेसिटी बहुत ही कम होती थी, लेकिन अब इसका यूज़ जो है नहीं की जाती है, न के बराबर यूज़ की जाती है। अब यूज़ किया जाता है एचडीडी यानी कि हार्ड डिस्क ड्राइव। तो जो भी आपका हार्ड डिस्क रहता है जो आप यूज़ करते हैं, जैसे कि आपका वो वन टी बी का हो गया, फिर पाँच सौ बारह जी बी का हो गया, तो आपके हार्ड डिस्क ही होता है। लेकिन अब देखिए इसका भी नया टेक्नोलॉजी आ चुका है जो कि आपका एस एस डी यानी कि सॉलिड स्टेट डिस्क। तो इसमें जो है कोई मूविंग पार्ट नहीं होते हैं। जैसे कि आपका एच डी डी होता है तो इसमें मूविंग पार्ट्स आपका होता है, लेकिन जो एस डी डी आपका है तो इसमें कोई मूविंग पार्ट्स नहीं होते हैं। तो ये जो है इसका एडवांस वर्जन है मेमोरी का, यानी कि आपका हार्ड डिस्क का जहाँ पे आप ये भी आता है, लेकिन ये जो है आपका एच डी डी कंपेरिजन में ये महँगा होती है। फिर वही देखिए आपका और भी दिया हुआ है यहाँ पे, जैसे I D आपका दिया हुआ है, तो इसका FULL FORM होता है इंटीग्रेटेड ड्राइव इलेक्ट्रॉनिक्स। तो बस आपको यहाँ पे FULL FORM ही याद रखना, ज़्यादा डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद देखिए रैम और रोम आपका है, तो जो कि ये काफ़ी फेमस है और इम्पोर्टेंट भी है और इसका सब कोई जानते ही होंगे। रैम का FULL FORM होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और वहीं रोम आपका इसका FULL FORM होता है रीड ओनली मेमोरी। फिर उसके बाद देखिए आपका अगला है पीसीआई, तो इसका देखिए FULL FORM होता है पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट है, यानी कि जितने भी पेरिफेरल डिवाइसेस आपके होते हैं, यानी कि जो एक्सटर्नल डिवाइस हम COMPUTER में कनेक्ट करते हैं, जैसे प्रिंटर आपका हो गया या फिर और भी जो भी होते हैं, तो उनको बोलता है पेरिफेरल डिवाइस बोलते हैं हम लोग। तो इसका FULL FORM आपका है that is peripheral component interconnect. और एसएसडी का हमने यहाँ पे देख ही लिया। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका एसएमपीएस है, तो इसका FULL FORM होता है स्विच मोड पावर सप्लाई। फिर अगला देखिए यूएसबी आपका है, तो यूएसबी जो रहता है तो आप जैसे इसका यूज़ करते हैं मोबाइल को या फिर जो कोई भी एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस रहता है, तो या फिर कोई भी चीज़ हो जिसको हम कनेक्ट करते हैं मोबाइल से, मोबाइल को मान लीजिए लैपटॉप से करते हैं या फिर कोई भी मान लीजिए सिस्टम ही आपका हो गया, तो उसको कनेक्ट करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं यूनिवर्सल सीरियल बस का, यानी कि यूएसबी का इसका FULL FORM होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। तो ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में। फिर उसके बाद अगला देखिए वीजीए है, तो वीजीए का FULL FORM होता है that is video graphics array.
फिर उसके बाद देखिए नेटवर्किंग से रिलेटेड जितने भी फुल फॉर्म रहते हैं, यानी कि जो नेटवर्किंग करते हैं, नेटवर्किंग में जितने भी जो टर्म रहते हैं आपके रिलेटेड, जैसे एफटीपी हो गया, जीपीआरएस हो गया, इसके अलावा लैन मैन वैन हो गया, तो ये सारे चीज़ जो आप कहती है इंटर नेटवर्किंग से आपके रिलेटेड है। तो नेटवर्किंग का चैप्टर हमने आपको अच्छे से पढ़ाया हुआ है, तो आप लोग उसको देख सकते हैं वहाँ पे जाके। तो पहला देखिए यहाँ पे एफटीपी है। तो एफटीपी जो है तो इसका फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो देखिए आपका एक टाइप का प्रोटोकॉल होता है, जैसे कोई भी फाइल आप सेंड करते हैं इंटरनेट पे तो उसके लिए एक प्रोटोकॉल की जरूरत होती है, दैट इज आपका फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है। तो इसी की मदद से कोई भी फाइल को आप सेंड कर पाते हैं। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका है जीपीआरएस है। तो इसका फुल फॉर्म होता है जनरल पैकेट रेडियो सिस्टम आपका है, या फिर जिसको सर्विस भी कहीं कहीं पे आपको देखने को मिलेंगे, तो दोनों को आप मार्क कर सकते हैं वहाँ पे। तो जीपीआरएस जो आपका है तो ये जो आपका रहता है जनरली आपका क्या रहता है, एक पैकेट के रूप में रहता है आपका यहाँ पे, जैसे कि आप कनेक्ट कर पाते हैं अपने मोबाइल से या फिर कोई भी दूसरे चीज़ को आप एक्सेस करते हैं कोई, तो वो आपका एक जीपीआरएस होता है। फिर इसके बाद देखिए जीएसएम आपका है तो इसका होता है global system for mobile communication. तो ये आप लोग फुल फॉर्म याद रखना है इसका। फिर उसके बाद देखिए आईएएमपी आपका है, तो आईएएमपी का फुल फॉर्म होता है इसका इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। फिर उसके बाद अगला आपका है मैक है, तो इसका होता है मीडिया एक्सेस कंट्रोल। फिर उसके बाद देखिए मैन आपका है, तो मैन का फुल फॉर्म होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। तो देखिए जितने भी नेटवर्किंग जो कंपोनेंट होते हैं या फिर जो ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पे जो नेटवर्किंग डिवाइसेस होते हैं, तो उस बेसिस पे इनको कैटेगराइज किया जाता है आपका यहाँ पे एरिया के बेसिस पे, जिसमें कि मैन जो आपका रहता है तो ये एक जैसे एक सिटी के अंदर में जितने भी डिवाइसेस कनेक्टेड रहते हैं या फिर जितने भी नेटवर्क आपका रहता है तो उन सभी को ये कवर करता है आपका। तो इसका होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। इसी तरीके से लैन आपका होता है तो वो लोकल एरिया नेटवर्क आपका हो गया, जो कि मैन का एक छोटा वर्जन होता है। और इसी का जो सबसे बड़ा वर्जन आपका होता है दैट इज़ वैन, यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क। फिर उसके बाद देखिए अगला आपका है पीओपी, तो इसका जैसे फुल फॉर्म होता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। और एक और आपका होता है पीओपी थ्री, तो ये इसका एडवांस वर्जन है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल थ्री। और एक आपका रहता है यहाँ पे, अब देखिए दूसरा रहता है एस एम टी पी आपका है, जो कि है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो इन सभी का जो यूज है तो ये किया जाता है ईमेल को सेंड करने के लिए और रिसीव करने के लिए इनका यूज़ किया जाता है पीओपी। और एक आपका हो गया एस एम टी पी। तो पीओपी है आपका पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, और जो एस एम टी पी आपका इसका होता है simple mail transfer proto transfer protocol या फिर ट्रांसफर प्रोटोकॉल भी आपको मिलेंगे देखने को कहीं पे। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका इसमें है पीपीपी आपका है, तो देखिए इसका होता है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल। फिर इसके बाद देखिए एक और आपका है पीपीटीपी आपका यहाँ पे है, तो ये इसका फुल फॉर्म होता है point to point tunnelling protocol. तो बस इसमें डिफरेंस आपका यही दोनों में है। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका है वीपीएन है, तो वीपीएन का फुल फॉर्म होता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क आपका हो गया यहाँ पर। फिर इसके बाद देखिए डब्ल्यू ए पी है, तो इसका फुल फॉर्म होता है वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल। फिर इसके बाद वाईफाई है, जो वाईफाई जो आप लोग यूज़ करते हैं तो इसका फुल फॉर्म होता है वायरलेस फिडिलिटी।
फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे तो आपके हो गए नेटवर्किंग से रिलेटेड जितने भी आपके IMPORTANT FULL FORM है। अब यहाँ पे देखिए आपका है इनसाइड COMPUTER के अंदर में, यानी कि COMPUTER के अंदर में जो चीज़ रहते हैं उसके अंदर में कंपोनेंट रहते हैं, तो उसका यहाँ पे FULL FORM आपका दिया हुआ है। तो जैसे आपका दिया हुआ है यहाँ पे बायोस आपका दिया हुआ है, तो बायोस का FULL FORM होता है that is basic input output system. तो देखिए जो भी इनपुट और आउटपुट सिस्टम आपके रहते हैं तो उनको रन करने के लिए ये आपका एक तरीके का एक ड्राइव होता है, बेसिकली एक सॉफ्टवेयर आपका होता है, जो कि बायोस आपका एक सबसे इंपॉर्टेंट आपका रहेगा और ये रन करता है आपका जैसे आप COMPUTER को आप ऑन करते हैं उस समय। फिर उसके बाद देखिए डीएनएस आपका है, तो डीएनएस का देखिए इसका FULL FORM होता है डोमेन नेम सर्विस या फिर डोमेन नेम सर्वर। ये दोनों आपको देखने को मिलेंगे, तो आप उसको दोनों को आप मार्क कर सकते हैं जो भी आपका रहेगा उसमें। फिर उसके बाद देखिए अगला आपका यहाँ पे है डीपीआई है। तो देखिए डीपीआई का FULL FORM होता है डॉट्स पर इंच। तो कोई भी आप रेजोल्यूशन जो आप सेट करते हैं, जैसे कि आपको इमेज ही आपका हो गया, तो आप देखते हैं उसके लिए डीपीआई आपसे होता है, यानी कि डॉट्स पर इंच आपका कितना है, तो ये उस टर्म्स में यूज़ किए जाते हैं। फिर इसके बाद देखिए फैट आपका है, तो इसका FULL FORM होता है फाइल एलोकेशन टेबल। तो ये एक एलोकेशन करने का एक तरीका आपका होता है, तो इसका FULL FORM आपका है फाइल एलोकेशन टेबल। फिर इसके बाद अगला देखिए जी यू आई आपका है, तो इसका FULL FORM होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। फिर नेक्स्ट देखिए एम पी थ्री आपका है, जो कि एक जो ऑडियो रहता है तो उसका ही एक आपका जैसे फॉर्मेट है, तो इसका FULL FORM होता है moving moving picture expert group layer three audio. फिर उसके बाद देखिए एम पी ई जी आपका है, तो इसका भी देखिए एक पिक्चर का ही जो आपका रहता है, जो इमेजेस रहते हैं तो उसी का एक फॉर्मेट आपका है, तो इसका देखिए FULL FORM होता है मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप। फिर उसके बाद एन टी एफ एस आपका है, तो इसका FULL FORM होता है न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम। फिर ओ एम आर आपका है, जो कि देखिए ओ एम आर जो आपका रहता है तो इसे जो मार्क करने रिकॉग्निशन करने के लिए यूज़ किया जाता है रिस्पॉन्स को, तो इसका FULL FORM होता है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन। फिर वीडियो आपका है, तो इसका देखिए FULL FORM होता है visual display, visible display unit आपका हो गया इसका, या फिर विजुअल डिस्प्ले यूनिट एक रहते हैं, दोनों भी आपको रहेंगे देखने को मिलेंगे। फिर वहीं पे जी I P आपका है, तो इसका देखिए FULL FORM होता है जिग जैग इनलाइन पैकेज। अब देखिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं इंटरनेट से रिलेटेड जितने भी टर्म्स आपके रहते हैं, इंटरनेट पे आप जो भी चीज़ आप यूज़ करते हैं तो आपको जो है वहाँ पे ये सारे टर्म देखने को जरूर मिल जाएंगे, जैसे H T M L, H T T P आपका हो गया, तो ये सारे जो टर्म आपके रहती है इंटरनेट से रिलेटेड है। तो इसमें देखिए पहला आपका एच टी एम एल है, तो एच टी एम एल का FULL FORM होता है इसका हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। और देखिए जो एच टी एम एल आपका है तो ये एक लैंग्वेज होता है जो कि पर्टिकुलरली वेब पेजेस को डिजाइन करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। आप जो भी इंटरनेट के ऊपर में आप पेजेस देखते होंगे, वेब पेजेस उनको बोला जाता है, तो वो जो है सारे के सारे इसी लैंग्वेज का यूज़ करके डिजाइन किए जाते हैं। तो इसका FULL FORM आप लोग याद रखना, हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। फिर अगला देखिए आपका एच टी टी पी है, तो एच टी टी पी का FULL FORM होता है हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो ये जो है आपका क्वेश्चन पूछा भी गया था जो कि आपका rrb ntpc के एग्जाम में। तो इसका देखिए मेनली यूज़ किया जाता है, जैसे ये आपका एक प्रोटोकॉल है जिसके थ्रू कोई भी रिस्पॉन्स आप लोग जैसे टाइप करते हैं तो सबसे पहले आपका यही लिखा हुआ रहता है। कोई भी वेबसाइट आप ओपन करते हैं आप देखते हो कि यही आपका रहता है। तो ये एक तरीके का एक रिस्पॉन्स सर्वर, मतलब ये एक तरीके का आपका जैसे कोई भी इन्फॉर्मेशन को रिट्रीव करने में मदद करता है आपका।
फिर उसके बाद जैसे एच टी टी पी एस आपका है तो इसका देखिए फुल फॉर्म आपका वही है, बस इसमें एस लग गया आपका। तो इसका मतलब होता है कि ये आपका रहेगा ट्रांसफ़र कहीं पे आपको करवाएगा, मतलब कहीं भी सर्वर पे आपको ले जाएगा, तो ये सिक्योर तरीके से आपको ले जाएगा। तो इसका फुल फॉर्म होता है hyper text transfer protocol over secure socket layer आपका हो गया यहाँ पर, यानी कि जो सिक्योर नेटवर्क रहेगा उसका। आप देखते हो किसी किसी में आपको एच टी टी पी एस आपको वहाँ पे देखने को मिलेगी, तो इसका मतलब है कि वो जो नेटवर्क रहेगा आपका वो सिक्योर रहेगा। फिर इसके बाद अगला देखिए जे एस है, तो इसका फुल फॉर्म होता है जावा स्क्रिप्ट। फिर अगला देखिए यू आई है, तो इसका फुल फॉर्म होता है यूजर इंटरफेस। फिर ए एस पी आपका है, तो इसका फुल फॉर्म होता है एक्टिव सर्वर पेजेस। फिर एस क्यू एल आपका है, तो ये देखिए इसका फुल फॉर्म होता है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज आपका हो गया। तो ये भी बहुत बार पूछा गया, तो आप लोग इसको भी याद रखना। और वहीं देखिए जो नेट आपका है, जो कि सिंपल हम लोग बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, तो इसका फुल फॉर्म वही इंटरनेट का ही रहता है आपका। और वहीं पे जो डब्लू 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 आपका है, तो इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब आपका, जो कि इंटरनेट ही आपका हो गया एक तरीके से। इसके अलावा देखिए अदर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी आपके जो रहते हैं यहाँ पे, जो कि रिलेशन है कहीं ना कहीं इनका computer से ही है, तो इसमें भी आपसे पूछे आ सकते हैं। जैसे आपका एटीएम हो गया, तो देखिए इसका फुल फॉर्म होता है असिंक्रोनस ट्रांसफ़र मोड आपका हो गया। और एक आपका रहता है इसका, जैसे एटीएम का आप जानते हैं कि इसका ऑटोमेटिक टेलर मशीन जो बोलते हैं हम लोग, तो वो भी है, और एक ये भी आपका है, तो दोनों तरीके से। लेकिन ये जो आपका computer के टर्म्स में आपका यहाँ पे है, ये कि असिंक्रोनस ट्रांसफ़र मोड है। और वहीं देखिए आईटी आपका है, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। फिर वहीं पे देखिए एक आपका आई ट्रिपल ई है, तो ये भी आपसे पूछा जाता है बहुत बार, तो ये इसका फुल फॉर्म होता है institute of electrical and electronics engineers. फिर इसके बाद देखिए अगला आपका आईएसओ है, जो कि ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका है, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन। तो ये भी आप लोग याद रखना है इसका, जो कि जितने भी जितने भी जितने भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं या फिर जो भी डिवाइसेस होते हैं, तो उन सभी को स्टैंडर्ड एक मानक प्रदान करते हैं ये, यानी कि सबको स्टैंडर्डाइज करता है कि वो पर्टिकुलरली यूज़ करने लायक है कि नहीं है, उसको सर्टिफाई करता है ये। तो स्टैंडर्ड जो आपका दिया हुआ है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन, और इसका एक हेडक्वार्टर भी है, और हेडक्वार्टर अगर आपको याद है आईएसओ कहाँ पे है तो आप लोग कमेंट करके बताना। फिर अगला देखिए आपका पी ओ एस टी है, तो पी ओ एस टी का फुल फॉर्म होता है इसका that is power on self test. इसको आप लोग पोस्ट सिंपल याद नहीं करना है इसको, इसका फुल फॉर्म होता है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। जैसे कोई भी आप सिस्टम को आप ऑन करते हैं तो सबसे पहले वहाँ पे एक टेस्टिंग आपका रहता है, यानी कि वो टेस्ट करेगा कि सारे डिवाइसेस जो है वो नेटवर्क, मतलब कि जितने भी डिवाइसेस है वो प्रॉपरली कनेक्ट कर रहे हैं, जैसे प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो उसके लिए जो आपका ये टेस्ट होता है वहाँ पे, that is power on self test. तो ये तो थे आपके जितने भी फुल फॉर्म थे जो कि computer से रिलेटेड या फिर अदर उनसे जो रिलेटेड थे। अब यहाँ पे देखिए हम देखेंगे जितने भी फाइल जो होते हैं जो computer टर्म्स में यूज़ किया जाता है, तो उसका जैसे एक्सटेंशन रहता है, फाइल का एक्सटेंशन रहती है, तो उन सभी का फुल फॉर्म भी आपका दिया हुआ है, तो इनको भी जो है आप लोग याद कर लेना। तो यहाँ देखिए सबसे पहला आपका है डॉट Dot D O C X. तो ये होता है जो भी डॉक्यूमेंट आप क्रिएट करते हैं, जैसे कि आपका एम एस वर्ड हो गया आपका, तो उसके थ्रू जितने भी डॉक्यूमेंट क्रिएट किए जाते हैं तो वो आपका उसका एक्सटेंशन रहेगा dot D O X C S, D O C X आपका रहेगा। पहले देखिए डी ओ सी से भी होता था, लेकिन अब जो है इसमें एक्स भी लगा रहता है। तो ये भी आपका वही एम एस वर्ड के ही जो रहते हैं सारे डॉक्यूमेंट जो क्रिएट करते हैं आप वहाँ पे, तो वही आपका हो गया। तो डॉक्यूमेंट फाइल जितने भी रहेंगे तो उसका फॉर्मेट रहेगा dot D O C X. फिर नेक्स्ट देखिए है डॉट पी पी टी। तो देखिए जो भी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आपके रहते हैं, जो भी आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आप बनाते हैं, तो उसका जो एक्सटेंशन रहेगा आपका तो वो रहेगा डॉट पी पी टी। तो इसका देखिए FULL FORM ही आपका बेसिकली यहाँ पे that is power point presentation आपका है ये। तो और यहाँ पे देखिए अगला आपका है डॉट पी डी एफ है। तो इसका देखिए जैसे जो भी पी डी एफ फाइल आप क्रिएट करते हैं तो उसका आपका फॉर्मेट रहेगा डॉट पी डी एफ से। तो इसका जो FULL FORM आपका होता है that is portable document format आपका रहेगा ये। फिर अगला देखिए आप दिया हुआ आपका डॉट जी आई एफ है। तो ये जो आपका रहता है तो जो इमेज जो फाइल रहता है आपके, तो ये उसका एक एक्सटेंशन आपका है। तो इसका रहेगा FULL FORM इसका होता है that is graphics interchange format. फिर नेक्स्ट देखिए है डॉट एक्स डी है। तो देखिए इसका जैसे FULL FORM आपका रहता है एडोब एक्स डी डॉक्यूमेंट। तो जो भी एडोब डॉक्यूमेंट आपके रहते हैं तो ये उसका एक्सटेंशन है आपका। फिर अगला देखिए डॉट एम पी ई जी आपका है। तो देखिए ये भी आपका जो है एक रहता है आपका जैसे फाइल का ही ये फॉर्मेट आपका है यहाँ पे है। तो इसका देखिए FULL FORM होता है मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप। तो जो भी फोटो वगैरह आपके रहते हैं तो वो, या फिर जो कुछ आपके जैसे इमेज भी रहते हैं आपके यहाँ पे, तो ये उसका फॉर्मेट आपका रहता है यहाँ पे। इसके बाद फिर अगला देखिए dot M dot W M भी आपका है। तो जो वीडियो फाइल आपके रहते हैं तो ये उसका एक्सटेंशन आपका है, एक तरीके से ये भी आपका रहता है। तो इसका FULL FORM होता है that is Windows media video. फिर इसके बाद अगला देखिए डॉट एफ एल भी आपका है। तो ये भी जैसे वीडियो का ही एक फाइल फॉर्मेट आपका है। तो इसका जो FULL FORM होगा दैट इज फ्लैश वीडियो. फिर इसके बाद देखिए डॉट ए वी आई है। तो इसका भी देखिए वीडियो का ही एक फाइल फॉर्मेट आपका है ये। तो इसका जो FULL FORM होता है that is audio video interleave. फिर अगला देखिए डॉट एम पी फोर है, जो कि ये भी आपका एक वीडियो का ही फॉर्मेट है, फाइल फॉर्मेट है आपका है, जो कि काफ़ी यूज़ किया जाता है। तो इसका देखिए FULL FORM होता है M P E G layer four. फिर अगला देखिए डॉट पी एस डी है। तो देखिए जो फोटोशॉप डॉक्यूमेंट जो रहते हैं आपके, तो उसका जो शॉर्टकट रहे, मतलब जो शॉर्ट फॉर्म रहेगा, यानी कि जो एक्सटेंशन रहेगा तो डॉट पी एस डी से आपका रहेगा। फिर अगला देखिए डॉट ए आई आपका है। तो ये है आपका इलस्ट्रेटर डॉक्यूमेंट। जो इलस्ट्रेटर डॉक्यूमेंट जो रहते हैं तो उसका ये आपका दिया हुआ है, ये दिया रहेगा आपका दैट इज फाइल एक्सटेंशन. फिर अगला देखिए दिया हुआ है डॉट सी डी आर। तो सी डी आर जो है, तो जो भी कोरल ड्रा डॉक्यूमेंट जो आपके रहते हैं तो उसका रहेगा शॉर्ट फॉर्म आपका डॉट सी डी आर में, यही एक्सटेंशन से रहेगा आपका। फिर अगला देखिए डॉट आर ए आर आपका है। तो देखिए जितने भी ये आर्ची फाइल फॉर्मेट जो आपके रहते हैं यहाँ पे, जो डेटा कंप्रेशन को सपोर्ट करते हैं, तो यह उसका आपका ये फाइल फॉर्मेट है डॉट आर ए आर। फिर इसके बाद देखिए दिया आपका dot A I F F है। तो इसका देखिए FULL FORM आपका होता है ऑडियो इंटरचेंज फाइल फॉर्मेट।
फिर अगला देखिए डॉट डब्ल्यू ए भी जो आपका है ये, तो ये जो रहता है आपका यहाँ पे कि web form P C M audio, तो ऑडियो का ही एक फॉर्मेट आपका रहता है यहाँ पे, इसका फुल फॉर्म होता है web form P C M audio. फिर अगला देखिए डॉट डब्ल्यू एम ए है, तो इसका फुल फॉर्म होता है विंडोज़ मीडिया ऑडियो। फिर अगला देखिए डॉट बी डब्ल्यू एफ है, तो इसका देखिए फुल फॉर्म होता है ब्रॉडकास्ट वेब फॉर्मेट। फिर अगला देखिए डॉट जे एस आपका है, जो कि इंटरनेट पर आपको काफ़ी जगह देखने को मिलते होंगे, तो इसका फुल फॉर्म होता है जावा स्क्रिप्ट, जो कि आपका डॉक्यूमेंट कराता है। फिर अगला देखिए डॉट एस यू बी जो आपका है, तो ये सब टाइटल जो फाइल आपके रहते हैं, तो ये उसका आपका ये जो है एक्सटेंशन है। फिर अगला देखिए डॉट बी ए टी आपका है, तो डॉट बी ए टी जो आपका है, तो ये माइक्रोसॉफ्ट बैच प्रोसेसिंग जो होता है, तो ये उसका ये आपका जो है दिया हुआ है फाइल एक्सटेंशन। तो ये सारे फाइल एक्सटेंशन आपके हैं जो कि मोस्ट कॉमनली यूज़ किए जाते हैं आजकल, और इनका क्वेश्चन भी आपसे पूछा ही जाता है एग्जाम में, तो आप जो है इन सभी का याद कर लेना। और ये सारे चीज़ जो है हमने ऑलरेडी computer का जो आपका pdf है उसमें हमने इंक्लूड किया हुआ है, ये सारे चीज़ में आपको ये मिल जाएंगे इसी तरीके से जो इसमें हम आपको बता रहे हैं। तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसी तरीके से जो है हम आपको जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो जीके में आपसे पूछे ही जा रहे हैं, तो वो हम आपके लिए लाते रहेंगे, जिससे कि जिनका भी एग्जामिनेशन आने वाले शिफ्ट में या फेजेस में है तो उनको जो है हेल्प मिलेगा इनसे। और ऑलरेडी हमने देखिए pdf आपको प्रोवाइड कर दिया है computer का, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसके मिल जाएंगे, और साथ में डिटेल लेक्चर भी आप देख सकते हैं सारे computer के, तो सभी का लिंक आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और इसके साथ में जो करंट अफेयर का है, इसके अलावा STATIC GK का है, इसके अलावा environment का और general science का जो भी है, तो इन सभी का pdf आपको मिल जाएंगे। तो देखना आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और साथ में जो है आप लोग वीडियो को भी शेयर करते रहें अपने फ्रेंड्स के अमोंग, ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।